हेलो दोस्तों, welcome to my channel knowledge with Pingpacer. दोस्तों पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, मेरा थोड़ा हिंदी ना थोड़ा सा ऑफ ऑन ऑफ ऑन होता है, तो अगर मेरा हिंदी थोड़ा बहुत अगर प्रॉब्लम होता होगा तो आप मुझे माफ़ कर दीजिएगा। मैं बंगाली में, में भी मैं बोल सकता था, लेकिन मैं हिंदी में ही बोलना ज़्यादा प्रेफर कर रहा हूँ, क्योंकि क्या होता है ना कि जो पूरे इंडिया का जो मैं सोच रहा हूँ कि पूरा इंडिया का स्टूडेंट्स को मैं कैप्चर कर सकूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि अगर मैं हिंदी में बोलूँगा, बीच-बीच में इंग्लिश में बोलूँगा, तो मुझे लगता है कि पूरा इंडिया मेरे साथ जुड़ पाएंगे। अगर वो लोग जुड़ पाते हैं तो वो सीख भी पाएंगे। मैं, मेरा जो मोटिव है, मैं जो, मैं जिस बेसिस से मैं आगे निकला हूँ कि मुझे फ्री ऑफ कॉस्ट मुझे कोर्स करवाना है, चाहे कैसे भी करके हो, तो मैं वो करके रहूँगा। तो इसी के लिए मुझे, मैं थोड़ा बहुत हो सकता है थोड़ा बहुत मेरा हिंदी ऑफ एंड हो, बट मैं आप लोगों से, आप लोगों के साथ जब मैं इंटरेक्शन कर रहा हूँ तो वो इंटरेक्शन करते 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 हो सकता है मेरा हिंदी और अच्छा हो जाए, ठीक है। तो आपका सपोर्ट चाहिए दोस्तों, और कुछ नहीं दोस्तों। तो आज हम आते हैं अपना टॉपिक के ऊपर। तो मैं लास्ट वीडियो में पार्ट थ्री का जो मेरा वीडियो था उसमें मैं बताया था कि किस तरह से हम माई, MySQL Workbench को हम डाउनलोड कर सकते हैं। तो वो तो आपने डाउनलोड कर चुके होंगे, ठीक है। ये जो पेज है ये पेज से मैं आपने डाउनलोड कर लिए होंगे, राइट, ये पेज। तो एक बात मैं बता देता हूँ यहाँ पे, जो आपने डाउनलोड किया था ना वो 5.5 MB का जो फाइल था वो आपने डाउनलोड किया था, राइट। आप क्या करना, ये जो 448.3 MB जो ज़्यादा वाला MB है, सेकंड जो पार्ट में है, मतलब सेकंड रो में जो है, वो वाला आप डाउनलोड कर लेना। इसमें क्लिक करना तो वो ऑटोमेटिकली वहाँ पे नेक्स्ट पेज में जाओगे, नो थैंक्स में क्लिक करना, वो डाउनलोड हो जाएगा। जैसे मैंने ये फर्स्ट के लिए मैं बताया था, सेम इसके लिए भी होगा, ठीक है। तो ये आप डाउनलोड कर लेना। ये यही इसी को हम इंस्टॉल करेंगे, क्योंकि ये मैं बोला था कि अगर हम, अगर हम मैं देखता हूँ कि अगर ये चीज़ करके मेरा हो जाता है तो अच्छी बात था, लेकिन नहीं, ये नहीं हो रहा है, तो हमको थोड़ा ज़्यादा एमबी का ही चाहिए। तो ज़्यादा एमबी का चाहिए मतलब हमको इसी को डाउनलोड करना पड़ेगा दोस्तों, ठीक है। तो आप इसको डाउनलोड ज़रूर कर लेना। अच्छा, उसके बाद मैं एक जो न्यू है, जो न्यू जो स्टूडेंट्स हुए या जो न्यू फ्रेशर्स हुए जो जॉब के लिए इंटरव्यू देंगे, उन लोगों के लिए मैं बता दे रहा हूँ, या जॉब के बाद कैसे काम करना है तो उन लोगों के लिए मैं बता दे रहा हूँ कि ये मेरा एसक्यूएल ट्यूटोरियल्स का अभी पार्ट चल रहा है दोस्तों। ये एसक्यूएल ट्यूटोरियल्स का मेरा ये पार्ट फोर का वीडियो है। इससे पहले मैंने थ्री पार्ट्स ऑलरेडी मैं कर चुका हूँ, वो आप पहले देखना, वो देखोगे तो आपको थोड़ा क्लैरिटी आएगा। जो एक्सपीरियंस बंदे हैं वो उन लोगों के लिए मैं बोलूँगा देखने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी एक्सपीरियंस्ड है। हाँ, जब मैं क्वेरीज में जाऊँगा किस तरह से हम काम करेंगे इन सॉफ्टवेयर में, तो वो एक्सपीरियंस का अगर कुछ प्रॉब्लम हो, अगर काम करते करते आ रहा होगा तो वो मेरा उस तरह का पार्ट में जाके वो देख सकते हैं। लेकिन जो स्टूडेंट्स हैं, जो फ्रेशर्स हैं, वो लोग पूरा देखें तो मुझे लगता है आपको बेटर क्लैरिटी मिलेगा, ठीक है। ओके, तो जैसा मैं बोल रहा हूँ कि ये आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये डाउनलोड करके दोस्तों आप क्या करना, अब हम हमारा फोल्डर में मेरा मैं डाउनलोड करके मैं इस फोल्डर में रखा हुआ हूँ, तो इसमें आपको सेव कर लेना है, ठीक है। या जैसे भी आप डाउनलोड कर रहे हैं, जहां आपका फोल्डर में सेव हो रहा है आप वहीं से उसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो अब मैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस में आता हूँ। फर्स्ट जो आपका टूल्स है, जो आपका सॉफ्टवेयर है, जो आपका एप्लीकेशन है, वो आपका डाउनलोड हो चुका है। जस्ट उसमें डबल क्लिक करो। जैसे ही आप इसमें डबल क्लिक करोगे तो आपको इस तरह का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे येस करो। जैसे ही आप येस करोगे तो आपको इस तरह से मिलेगा, वो लोडिंग लेगा, ठीक है। फिर आपको इस तरह से मिलेगा कि अलाउ करने के लिए बोल रहा है, येस कर दो, तो ये आपका लोडिंग होगा। तो आप देखो ये लोडिंग हो रहा है, ये आ चुका है, ठीक है। तो यही मेरा माई एम एस MySQL का काम है, ठीक है। ये यही सॉफ्टवेयर मुझे चाहिए, राइट। तो देखो ये सॉफ्टवेयर मुझे चाहिए, तो ये ऐसा रहेगा। आप जब भी येस करोगे, येस येस करोगे तो ऐसा आएगा। ऐसा आने के बाद आपको क्या करना है, फर्स्ट आपको नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट करने के बाद जो आपको यहाँ पे दिख रहा है वो सब यहाँ पे रहेगा। अगर नहीं है, अगर आपको अपग्रेड चाहिए, मतलब ये सॉफ्टवेयर ही आपसे अपग्रेड मांगेगा, तो आपको यहाँ पे एक बटन दे देगा, उसमें क्लिक करना, वो अपडेट होते रहेगा, ठीक है। तो मेरा शायद यहाँ पे हो चुका है, तो मैं यहाँ पे नेक्स्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो अब देखो, अब ये देगा रेडी टू डाउनलोड, कुछ करना नहीं है, सिर्फ एग्जीक्यूट करो। जैसे ही आप एग्जीक्यूट करोगे तो देखो वो डाउनलोड होगा, ठीक है। वो यहाँ पे डाउनलोड हो रहा है दोस्तों, ठीक है। यहाँ पे वो डाउनलोड हो रहा है, तो ये आप डाउनलोड होने देना। जब तक ये हंड्रेड परसेंट नहीं होता है तब हम आगे नहीं बढ़ सकते, तो इसको आपको होने दो। ओके दोस्तों, दोस्तों तो आप देख रहे हो ना कि यहाँ पे मेरा वो डाउनलोडेड हो चुका है, ठीक है। तो आप अगर जब वहाँ पे डाउनलोड कर रहे हो तो वो परसेंटेज में दिखा रहा है four percent, five percent, six percent. तो वो करने के बाद आपको क्या होगा ना, यहाँ पे वो डाउनलोडेड दिखा देगा। डाउनलोडेड दिखाने के बाद अगर वो देख रहा है कि खुद से कि वो कुछ अपडेट फपडेट ले रहा है तो वो अपडेट भी ले, ले लेगा, ठीक है। जैसे आप देख रहे हो eleven percent, twelve percent, thirteen percent, तो वो अपडेट भी ले लेगा। अपडेट लेके हंड्रेड परसेंट जब हो जाएगा तो वो खुद ब खुद यहाँ पे वो डाउनलोडेड दिखा देगा। मतलब वो कोशिश करेगा जितना से जितना एडवांस वर्जन वो खुद से ले सके दोस्तों, ठीक है। तो आ, ये होने के बाद आपको यहाँ पे वो डाउनलोडेड शो करेगा दोस्तों, ठीक है।
दोस्तों तो आपने देखा कि यहाँ पे जो आपका जो प्रोग्रेस दिखा रहा था, पहले पहले हमने क्या किया, जैसे हम एग्जीक्यूट किए हम, तो यहाँ पे वो पहले डाउनलोडेड हो रहा था, डाउनलोड हो रहा था। जैसे कि वो डाउनलोड हो चुका है, ये दोनों आपका प्लगइन्स है, ठीक है। जैसे आपका वो डाउनलोड हो चुका है तो यहाँ पे वो क्या दिखा रहा था, डाउनलोडेड। उसके बाद वो ऑटोमेटिकली अप, अप, अपग्रेड दिखा रहा था, मतलब अपग्रेड हो रहा था, जो एडवांस वर्जन है वो अपग्रेड हो रहा था। करने के बाद वो, उसके बाद जब वो अपग्रेड हो चुका है फिर वो कंप्लीट दिखा दिया। तो आपको हमेशा याद रखना है इस स्टेप में आके जब स्टेटस कंप्लीट हो तभी हमको आगे बढ़ना है, नहीं तो हमको आगे का ऑप्शन वो देगा नहीं। तो ये दोनों कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। मैं फिर से बोल रहा हूँ, ये दोनों कंप्लीट होना चाहिए, कंप्लीट स्टेटस में कंप्लीट आना चाहिए, तभी आप आगे बढ़ने देगा, नहीं तो नहीं देगा। ओके, तो अब मैं आगे चलता हूँ। नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद ये आपका हो गया माइक्रो, ये है मुझे 8.0.30 का वर्जन वो मुझे दे रहा है, ठीक है। स्टेटस क्या है, रेडी टू कॉन्फ़िगर, वो बोल रहा है कि आप कॉन्फ़िगर कर सकते हो। फिर नेक्स्ट, नेक्स्ट में जाओगे तो यहाँ पे मुझे ये सब नहीं करना है, skip system tables upgrade check and ये सब नहीं करना है। नेक्स्ट, नेक्स्ट करने के बाद एग्जीक्यूट, जैसे आप एग्जीक्यूट करोगे तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये होगा स्टार्टिंग हो रहा है, ठीक है। फिर यहाँ पे अपडेटिंग स्टार्ट मेनू लिंक, ये थोड़ा सा टाइम लगेगा दोस्तों। तो ये आपको करने के बाद फिर आपका जो होगा वो हम आगे स्टेप्स में जाएंगे। ओके, तो मेरा फर्स्ट स्टेप जो था, पहले हम सब येस करके हम, अ, वो जो हम इंस्टॉल कर रहे हैं उसको हम एक्सेप्ट करेंगे। करने के बाद जब मेरा वो फॉर्मेट में आ जाएगा, वो हम डाउनलोड कर रहे हैं कि नहीं कर पा रहे, तो वो हम करेंगे। मतलब ऑब्वियसली हमको डाउनलोडेड, डाउनलोड होगा तो वो ऑटोमेटिकली डाउनलोड लेगा थ्रू इंटरनेट। जब डाउनलोड वो ले लेगा तो फिर वो वहाँ पे वो डाउनलोडेड शो करेगा। जब डाउनलोडेड शो करेगा वो अपने आप ही वो अपग्रेड लेने लगेगा, अपग्रेड होने लगेगा। जैसे ही वो अपग्रेड हो जाएगा तो वो आपको कंप्लीट स्टेटस में दिखा देगा। जैसे ही वो कंप्लीट दिखाएगा तो आपका नेक्स्ट स्टेप चला जाएगा, जो बोलेगा आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। जैसे आप एग्जीक्यूट करोगे, करने के बाद आपको ये आ जाएगा। ये आने के बाद यहाँ पे देखो फिनिश का ऑप्शन आपको दिखा दे रहा है, ठीक है। तो जैसे फिनिश का ऑप्शन करोगे तो आपका ऐसा आ जाएगा। करने के बाद फिर से नेक्स्ट, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद फिर से यहाँ पे फिनिश करोगे। जैसे फिनिश करोगे तो ये आप देख रहे हो यहाँ पे इस तरह से वो दे दिया है। ओके, यहाँ पे वो ऐसे यहाँ करके ऐसे आपको यहाँ पे दे चुका है, ठीक है दोस्तों।
यहाँ पे हम कुछ ऐड अगर करना चाहेंगे तो यस, यहाँ पे हम इसको ऐड करेंगे, ऐड में क्लिक करेंगे। ऐड में क्लिक करके आपको फर्स्ट यहाँ पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ यहाँ पे अवेलेबल तो है नहीं, यहाँ पे देखते हैं कुछ है, यस यहाँ पे है, तो इसको हम ले लेंगे, ठीक है। या तो आप एक काम कर सकते हो, आपको थोड़ा सा बैक में अगर आप जाते हो, ठीक है, आप ये करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यहाँ पे 8.0 का तो कुछ दिया ही नहीं है, ठीक है। यहाँ पे नहीं दिया है तो इसको लेना ही नहीं है दोस्तों, यहाँ पे आपको ये वाला लेना है। 5.7 तो मैं ले लिया, फिर मैं ऐसे कर रहा हूँ, तो यहाँ पे 5.7 एक्टिवेट है तो हम इसको ले लेंगे, ठीक है, इसको ले लेंगे, तो ऐसा हो गया। फिर हम इसको ऐसे बंद कर देंगे, ठीक है। तो सर्वर का काम हो गया। एप्लीकेशंस में हमको वर्क बेंच लेना है, तो वर्क बेंच में देखते हैं ये ये अवेलेबल है तो इसको हम ले लेंगे, ठीक है। जो आपका अवेलेबल रहेगा वो हमको लेना है, फिर इसको हम क्लोज कर देंगे। फिर आपका यहाँ पे विजुअल स्टूडियो में देखते हैं क्या है, यहाँ पे कुछ भी नहीं है, ज़रूरी नहीं है। सेल में देखते हैं 8.0, यहाँ पे भी कुछ है नहीं, ये ऑटोमेटिकली वो अपडेट ले लिया है। और MySQL, और यहाँ पे कुछ नहीं चाहिए, अब नेक्स्ट कर दो आप। जैसे आप नेक्स्ट करोगे, फिर से नेक्स्ट करोगे, येस कर दोगे, फिर नेक्स्ट करोगे, येस कर दोगे, फिर एग्जीक्यूट करोगे। एग्जीक्यूट करने के बाद फिर से वो प्रोसेस में ले लेगा दोस्तों, ठीक है। तो देखो वो हम यहाँ पे इंस्टॉलेशन का वो ले रहा है। तो थोड़ा सा आपका नेट ठीक रखना, ये फर्स्ट इंस्टॉलेशन में थोड़ा सा होता है, फिर नेक्स्ट, फिर एग्जीक्यूट, फिर यहाँ पे इंस्टॉल ले रहा है। तो यहाँ पे देखो आप प्रोग्रेस हो रहा है दोस्तों, ठीक है। जितना हो सके एडवांस वर्जन करने का हम कोशिश करेंगे। तो ये हो रहा है, अब ये आप जब करते जाओगे तब आपको मालूम पड़ेगा, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर कहीं भी इंस्टॉलेशन करने के टाइम में आपको प्रॉब्लम हुआ दोस्तों, ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख के बताना। अगर आप लिख के मुझे बताओगे तभी मैं एक गूगल मीट आपका लिंक देकर मैं आपको वो इंस्टॉलेशन का हेल्प कर दूंगा, ठीक है। क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर हम ये नहीं करेंगे तो हम काम नहीं कर सकते दोस्तों। तो ये आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो देखते हैं, ये प्रोग्रेस आपका 82% हो रहा है हम लोगों का। सो आप आगे देखते हैं क्या प्रोग्रेस वो ले रहा है। सो देखते हैं क्या होता है कि अब देखो, ये हम याद करके हमको, मैं पहले से डेमो करके रखा, फिर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये ऐसा नहीं होता है दोस्तों। इसका डेमो हम क्या करेंगे, यह हमेशा चेंजेस होता रहता है। तो इसी के लिए जो मुझे, जैसे मैं डाउनलोड करके जो मुझे मिला, मैं उसी को लेते गया। जैसे जैसा मैंने नेक्स्ट किया, आप भी वैसे से करना। अगर कहीं प्रॉब्लम होता है तो मुझे ज़रूर बोलना, ठीक है।
ठीक है, देखते हैं 99% का यहाँ पे हो गया, ये 100% होगा तो यहाँ पे वो एग्जीक्यूट होगा दोस्तों। तो देखते हैं क्या होता है। तो आप हमेशा याद रखना, इसको जब भी हम करेंगे तो थोड़ा सा मतलब देख देख के थोड़ा मतलब ठीक ठाक करना पड़ेगा, इसमें गलती नहीं करेंगे तो ज़्यादा बेटर होगा दोस्तों। ठीक है, तो जैसे ये 100% हो जाएगा तो ये हमारा एग्जीक्यूट वाला बटन ओपन हो जाएगा। और दोस्तों ये शायद वीडियो लंबा होगा थोड़ा सा, कुछ कर नहीं सकते, इंस्टॉलेशन है ना। Next copy log to clipboard में देख लेते हैं एक बार, यहाँ पे कॉपी लॉग टू, ठीक है, यहाँ पे कुछ नहीं है, फिनिश कर देंगे इसको। ठीक है, जैसे हम इसको यहाँ फिनिश करेंगे, यस, तो ये आ चुका है दोस्तों, ये आ चुका है दोस्तों यहाँ पे, और इसमें तो और कुछ करना नहीं है सर। ये देखो वर्कबेंच ओपन हो गया। ठीक है, ये है हमारा वर्कबेंच। अब इसको करेंगे, क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद वो क्या होगा, डायरेक्ट मेरा यहाँ पे ओपन हो जाएगा। ठीक है, तो ये तो मैं पहले करके रखा था, तो इसी के लिए मेरा ये आया है दोस्तों, तो यहाँ कुछ नहीं है। तो ये है हमारा वर्कबेंच। ठीक है, आप अब जब इंस्टॉल कर रहे हो ना, तो आपका थोड़ा सा ये दिमाग में रखना पड़ेगा कि जब आप इंस्टॉल करोगे तो वहाँ पे ना एक जगह आपसे पासवर्ड भी मांगेगा, तो वो आपको खुद, खुद, खुद का इसमें खुद का मर्जी अब एक पासवर्ड दे देना, P A double S W R D इस तरह से आप दे देना, या कुछ भी दे देना, वो देगा तो वो ले लेगा। जैसे अब लेगा तो जैसे मेरा ये वर्कबेंच खुला ना, तो वहाँ पे यहाँ पे जैसे वर्कबेंच खुला है, तो ये खुलने से पहले एक यहाँ पे आया था, वहाँ पे क्लिक करना पड़ा मुझे, जो वहाँ पे स्टार्ट MySQL Workbench बोल के था, उसमें हम क्लिक करेंगे तो वो पासवर्ड मांगेगा, तो आपको फर्स्ट टाइम वो पासवर्ड देना पड़ेगा, तो फिर आपका ये खुलेगा। ठीक है, कहीं भी प्रॉब्लम होगा दोस्तों तो ज़रूर आप कमेंट सेक्शन में लिखना है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमको इंस्टॉल करना ही करना है। This is very very important दोस्तों। ठीक है, तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा। याद रखना कुछ नहीं करना, ये सी एस करके नेक्स्ट कर करके डाउनलोड होगा तो डाउनलोड होने देना, फिर वो अपग्रेड लेगा तो वो भी होने देना, फिर वो कंप्लीट हो जाएगा, फिर वो नेक्स्ट वाला या एग्जीक्यूट वाला बटन वो खुद ब खुद एक्टिवेट हो जाएगा, उसमें क्लिक करना, फिर धीरे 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 जाके नेक्स्ट नेक्स्ट करते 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 आप इंस्टॉलेशन कर लेना। कुछ भी नहीं है, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में लिखना, मैं एक गूगल लिंक देके, मीट लिंक देके मैं आपको समझा, मैं आपको मैं खुद कर दूंगा, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, तो ये रहा मेरा MySQL Workbench का पूरा पोर्टल। अब हम नेक्स्ट पार्ट में नेक्स्ट पार्ट में अब हम सीखेंगे कि ये MySQL Workbench जो है इसमें क्या है, क्या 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 इसमें प्रोसीड्योर्स है, कैसे कैसे हम इसमें काम कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो वो हम नेक्स्ट वाले ब्लॉग में ज़रूर सीखेंगे। ठीक है, किस तरह से हम इसमें स्कीमास बना सकते हैं, क्या क्या कर सकते हैं, वो हम नेक्स्ट वाले ब्लॉग में सीखेंगे। थोड़ा थोड़ा करके सीखेंगे तो आपको थोड़ा ईजी भी होगा। ठीक है, सो, दोस्तों आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मैं भी थोड़ा सा इस जो सॉफ्टवेयर मैं इंस्टॉल कर रहा था तो मैं भी थोड़ा सा मुझे देखना पड़ रहा पड़ रहा था कि कहाँ से मैं जाऊँ, क्या करूँ। तो ये होता है, तो ये आप भी करोगे तो आपको देखना वो धीरे धीरे हो जाएगा, ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं है। नहीं होगा तो मैं तो हूँ ही आपको हेल्प करने के लिए, ठीक है। सो आई होप कि ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, लाइक करोगे कि नहीं करोगे वो आपका ऊपर है, और कमेंट तो आपको देना ही है, क्योंकि अगर आपको प्रॉब्लम हुआ प्रॉब्लम हुआ तो ही कमेंट देना, नहीं तो मत देना। कुछ प्रॉब्लम है तो ही, मैं हमेशा हर वीडियो में बोलता हूँ कि अगर कुछ प्रॉब्लम है तो ही आप कमेंट दो, नहीं तो मत दो, ठीक है। लेकिन हाँ, सब्सक्राइब करना कि मेरा जो चैनल है वो थोड़ा ग्रोथ हो, बाकी लोगों के पास भी जाए तो वो भी ये फ्री ऑफ एडुकेशन को, फ्री ऑफ जो कोर्सेस हैं वो इसका थोड़ा सा हेल्प उठा पाए, ठीक है। सो, दोस्तों ठीक है, तो आज के लिए मेरे इतना ही। So thank you guys, thanks for your time.